करनाल के सरकारी होस्पिटल के वर्ल्ट बैंक में रक्तदान शीविर लगाया गया आपको बता दे कि जन्नायक जन्ता पार्टी की स्टूडंट और्गिनाइजेशन इंसो की ओर से यह रक्तदान शीविर लगाया गया है करनाल इंसो के जिला अध्यक्ष राहुल तोमर ने ब लगा पाए थे इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए सरकारी होस्पिटल में रक्तदान शीविर लगाया गया है जिसमें बड़ी संख्या में यूवा बढ़ चड़कर भाग ले रही है उन्होंने कहा कि समाजी कारे करने की प्रेड़ना उनको जन्नायक जिन्ता पार्टी क प्रेड़ना स्रोत अजे सिंग चोटाला से प्राप्त हुई है जिसको आगे बढ़ाते हुए विविन समाजी कारे के साथ साथ रक्तदान शीविर का आयोचन किया गया है जिसमें सोशल डिस्टेंस का ध्यान रखते हुए 15 यूवक रक्तदान कर रही है इसी कड़ी में जिसके द्वारा मैं इसो जिलांदे करनाल आज ये बलट तीन दिनों का बलट डोनेशन केम्प लगाने की कोशिश की गई है एक छोटा है लोगों की समाज सेवा के लिए ये करोना मामारी के लिए ये केम्प लगाया गया है जिसमें लोगों को जितने भी मदद हो सके ये पंद्रा परसो ये तीन दिनों का हमारा प्रोग्राम है इसे प्रेना में दे आप स्वाशी ये बाइसर दोक्टर अजे सिंग तोटाला जी के हमेशा जनम दिन के आउस्टर पर हम लगाते थे लेकिन इस बार हमें वो मोका नहीं मिला तो इसकर के हमने करोना मामारी के बीच अज जो है वैसे तो समाज से वी संस्थाइं हमारे साथ सारी जूड़े हुई है जे जे पी से आज 15 डोनर डेली कहते हैं तीन दिन तक डेली हमारे पास 15-15 डोनर आएंगे और आज भी 15 डोनर आ रहे हैं इसी तरीके से पंकज गाबा जी भी लेके आए हैं और ऐसे ही फस्क डोनेट करके सुबह 9 बजे से स्टार्ट हुआ है और इस तरीके से 2 बजे तक हम लगातारिये बलट लेगे युवाओ को क्या कहना चाहेंगे जो जेजेपी की तरफ से राहू तोमर जी हमारे साथ हैं और ये अपने युवाओ साथियों को लेके आए हैं और डोनेट कर रहे हैं भारती रेट्रो सोसाइटी की तरफ से हम तो तैदिल से सारी संस्थाओं की और जेजेपी की अभारी हैं कि कम से कम की डोनर आ रहे हैं और य कि पच्पाएंगे ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वाल अजबी बंक्वेट्स एंटर्प्राइब